ओके, नेक्स्ट हम देखेंगे स्टेटमेंट फॉर्मेट। यहाँ पे देखिए हम देखेंगे assembly language कैसे लिखी जाती है, उसका फॉर्मेटिंग देखेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए an assembly language statement has the following format. कौन सा फॉर्मेट है यहाँ पे देखिए, फर्स्ट है आपका लेबल, उसके बाद है ऑपकोड, उसके बाद है ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन, और यहाँ पे देखिए ब्रैकेट में क्या है, कॉमा देके यहाँ पे लिखा है लेस देन और ग्रेटर देन के साइन में ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन, और यहाँ पे डबल डॉट दिया है। तो ये डबल डॉट क्यों दिया है, डबल डॉट क्या इंडिकेट्स करता है कि आपका that enclose specification is optional, मतलब ये क्या है, ऑप्शनल है, ठीक है। मतलब अगर ज़रूरत है तभी लिखेंगे, नहीं तो नहीं लिखेंगे, ठीक है। यहाँ पे देखिए अब ये label, opcode and operand specification क्या है, ठीक है। हम आगे प्रोग्राम देखेंगे, उस प्रोग्राम में आपको ये समझ में आ जाएगा, ठीक है। ऑपकोड यानी आपका एडिशन सब्ट्रैक्शन जो भी उसका कोड है वो लिखेंगे हम, मतलब निमोनिक्स लिखेंगे इन शॉर्ट। उसके बाद देखिए ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन में क्या लिखेंगे हम, ए रजिस्टर बी रजिस्टर जो भी है हमारे आगे के ऑपरेशन, और कॉमा करके अगर हमें ए बी सी या हंड्रेड टू हंड्रेड जो भी हमारे मेमोरी एड्रेस में स्टोर है वो ए बी, वो अगर हमें देना चाहते हैं तो हम कॉमा करके वो देते हैं, ठीक है। हम एग्जाम्पल में देखेंगे आगे तो आप सबको समझ में आ जाएगा। यहाँ पे देखिए next, if a label is specified in statement it is associated as a symbolic name. अगर ये लेबल क्या होता है, स्पेसिफाइड होता है हमारे स्टेटमेंट में, तो उसे क्या कहते हैं हम, सिंबॉलिक नेम कहते हैं, with a memory words generated for the statements, ठीक है, with a memory word generated for statements. मतलब हम जहाँ पे लेबल लिखते हैं वहाँ पे क्या होता है, हमारे मेमोरी एड्रेस क्या होती है, रिप्लेस हो जाती है, ठीक है। हम प्रोग्राम में देखेंगे, यहाँ पे आपको समझ में नहीं आएगा, सिर्फ यहाँ पे समझ लीजिए कि कैसा होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए सिंबॉलिक नेम हम with a memory words generated for the statement, operand specification has following syntax. आप सिंबॉलिक नेम लिखने के तरीके देखिए, मतलब हम कैसे कैसे लिख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए सिंबॉलिक नेम, नेक्स्ट क्या है आपका प्लस, स्क्वायर ब्रैकेट में क्या है प्लस, लेस देन और ग्रेटर देन के साइन में क्या है डिस्प्लेसमेंट, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपका ब्रैकेट कंप्लीट होने के बाद आपका स्क्वायर ब्रैकेट, उसके बाद सर्कुलर ब्रैकेट, उसके बाद देखिए लेस देन और ग्रेटर देन के बीच में क्या है इंडेक्स रजिस्टर है, ठीक है। और बाकी के सभी ब्रैकेट क्या किए लास्ट में कंप्लीट किए हैं, ठीक है। तो ये क्या है, मतलब आप सिंबॉलिक ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन, ये जो आपका ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन है वो किस तरह से या किस किस तरह आप लिख सकते हैं उसके फॉर्मेटिंग है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पॉसिबल ऑपरेंड फॉर्म्स कौन से हैं, यहाँ पे देखिए पहला हम कैसे लिख सकते हैं, डायरेक्टली ए रजिस्टर लिख सकते हैं, यानी फॉर एग्जांपल अगर हमें दूँ तो यहाँ पे देखिए मैंने सपोज दे दिया एडिशन का ऑपरेशन, ठीक है, एडिशन का ऑपरेशन दे दिया। एडिशन मैंने क्या किया, A register comma A, A में जो भी वैल्यू है वो किसमें ऐड हो गया आपके ए रजिस्टर में, और इन दोनों का रिजल्ट कहाँ स्टोर होगा आपके ए रजिस्टर में, ठीक है। लेबल कहाँ आता है आपके एडिशन के आगे आता है, मतलब यहाँ इससे पहले आता है, ठीक है। अगर हम कुछ लेबल दे रहे हैं एल वन या कुछ भी दे रहे हैं हम, तो लेबल का आता है इसके आगे आता है, ठीक है। वो कैसे आता है हम एग्जाम्पल में देखेंगे। उससे पहले देखिए कि ये हम जो ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन लिखते हैं उसके तरीके कौन से कौन से हैं। यहाँ पे देखिए पहला हम डायरेक्टली लिख सकते हैं सिंपली ए रजिस्टर, उसके बाद ए रजिस्टर प्लस फाइव, उसके बाद ए रजिस्टर ऑफ फोर, मतलब सर्कुलर ब्रैकेट में फोर है, और उसके बाद देखिए लास्ट वाला क्या है, ए रजिस्टर प्लस फाइव और उसके सर्कुलर ब्रैकेट में क्या है, फोर है। यहाँ पे देखिए पहला क्या डिनोट करता है, first refer to memory word with name A register is associated, यानी आपका ए रजिस्टर जिस भी मेमोरी लोकेशन पे स्टोर है डायरेक्टली वो मेमोरी लोकेशन किससे रिप्लेस हो जाएगा, आपके ए रजिस्टर से रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। डायरेक्टली वो क्या करेगा, उसका कोड होगा या उसका जो भी मेमोरी वर्ड होगा, वर्ड मतलब क्या है, आपकी जो भी सिस्टम है, मतलब आपकी सिस्टम में मेमोरी कैसे एक्सेस की जाती है, वर्ड से एक्सेस की जाती है, ठीक है। वर्ड क्या है, एक प्रकार का मतलब ये मेजरिंग यूनिट है, ठीक है। वर्ड से हम क्या करते हैं, मेमोरी काउंट करते हैं, ठीक है, आपके assembly language में। उसमें देखिए memory word with A register, मतलब आपके ए रजिस्टर में जो भी मेमोरी वर्ड होगी वो क्या होगी, आपके ए रजिस्टर से क्या होगी, रिप्लेस होगी, ठीक है। क्यों? क्योंकि हमें ए assembly language का कन्वर्जन किस में कर रहे हैं हम, मशीन लेवल लैंग्वेज में कर रहे हैं, ठीक है। मतलब ठीक है, हम प्रोग्राम में देखेंगे, सिंपली समझ लीजिए कि मेमोरी वर्ड क्या होगा, यहाँ पे आ जाएगा ए रजिस्टर पे, ठीक है। उसके बाद देखिए सिम सेकंड क्या है, सेकंड मतलब ए रजिस्टर प्लस फाइव का क्या मीनिंग है, refer to memory word five words away from A registers word. यहाँ पे देखिए यह कहाँ पे जंप होगा, मतलब ए रजिस्टर में क्या होगा, सपोज ये हमारा ए रजिस्टर हमारा है हंड्रेड मेमोरी लोकेशन पे स्टोर है, तो ए रजिस्टर प्लस फाइव क्या होगा, हंड्रेड प्लस फाइव, मतलब कहाँ पे जंप होगा ये, hundred and five memory location पे क्या होगा, जो भी एड्रेस है, जो भी मेमोरी वर्ड्स है वो क्या करेगा, एक्सेस करेगा, ठीक है। समझ में आ रहा है। प्लस फाइव का मतलब क्या है, ए रजिस्टर के मेमोरी वर्ड्स में क्या हो जाएंगे, फाइव डिजिट क्या हो जाएंगे, मतलब फाइव वर्ड्स ऐड हो जाएंगे, ठीक है, डिजिट नहीं होंगे, फाइव क्या होंगे, यहाँ पे देखिए मेमोरी वर्ड में क्या होंगे, फाइव वर्ड्स क्या होंगे, ऐड हो जाएंगे, या उससे आगे क्या होंगे, अवे मतलब उससे आगे क्या होंगे, ए रजिस्टर के वर्ड क्या होंगे, एक्सेस होंगे, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। ए रजिस्टर के आगे फाइव वर्ड्स क्या होंगे, एक्सेस होंगे, मतलब इसका एड्रेस अगर हंड्रेड है तो hundred plus five one hundred and five को क्या होगा, एक्सेस होगा। उसके बाद देखिए ए रजिस्टर ऑफ फोर, अब ये सर्कुलर में फोर है, इसका क्या मतलब है, it implies indexing with index register four, मतलब क्या है, इंडेक्सिंग ये डिनोट करता है, मतलब इंडेक्स डिनोट डिनोट करता है, और कौन सी इंडेक्स, फोर्थ नंबर की, ठीक है, इंडेक्स रजिस्टर फोर। यहाँ पे देखिए that is add content of index register four to the address of A register.
मतलब आपके ए रजिस्टर में फोर्थ इंडेक्स को जो भी आपका नंबर है वो किसमें ऐड हो जाएगा, किसमें क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा आपके ए रजिस्टर में, ठीक है। समझ में आ रहा है। इंडेक्स पोजीशन का जो भी नंबर होगा fourth number, fourth index position में वो एक्सेस करेगा। सपोज आपका इंडेक्स, सपोज आपका नंबर है फोर फाइव सिक्स सेवन, तो फोर्थ पोजीशन पे कौन सा नंबर है आपका, सेवन है। तो ये सेवन नंबर किसमें ऐड होगा, सिंपली ए रजिस्टर में ऐड होगा और जो भी मेमोरी वर्ड है वो कहाँ रिफ्लेक्ट होगा, इस पूरे सेंटेंस से क्या होगा, वो रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। और लास्ट है आपका A register plus five of four, ये क्या होगा, कॉम्बिनेशन है। फोर्थ क्या है आपका, combination of both, combination of both previous, मतलब आपके इंडेक्सिंग और नेक्स्ट वर्ड का, मतलब अवे वर्ड्स का क्या है, ये पिछले दो का क्या है, कॉम्बिनेशन है सिंपली, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पे हम इतने डिफिकल्ट यूज़ नहीं करते, हम सिंपली क्या करेंगे, ए रजिस्टर ही यूज़ करते हैं, ठीक है। तो आपको मतलब इसका ज़्यादा कुछ नेक्स्ट में नहीं है हमारे, हम जो भी प्रोग्राम देखेंगे उसमें क्या यूज़ करते हैं, हम ये सिंपल फॉर्म यूज़ करते हैं, ठीक है। वो हम एग्जाम्पल में देखेंगे आगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये जनरली हम यूज़ नहीं करते, सिर्फ अंडरस्टैंडिंग के लिए आपको पता होना चाहिए, इसलिए आप समझ लीजिए, ठीक है। तो नेक्स्ट देखेंगे हम assembly language program. Okay, next हम देखेंगे example and assembly language and equivalent machine language program. हम देखेंगे assembly language का प्रोग्राम और उसका कन्वर्जन करेंगे हम machine language प्रोग्राम में, ठीक है। यहाँ पे देखिए, अब machine language प्रोग्राम हम लिखने में, मतलब machine language प्रोग्राम का फॉर्मेट कैसा होगा, पहले हो गया, पहला होगा हमारा साइन बिट, उसके बाद होगा हमारा ऑप कोड जो होगा दो बिट का, साइन बिट वन बिट का। उसके बाद देखिए रजिस्टर ऑपरेंड वन बिट का, रजिस्टर या कंडीशन कोड, आप इसे कोई भी मतलब दोनों में से कुछ भी हम सिलेक्ट कर सकते हैं एज पर इंस्ट्रक्शन। उसके बाद देखिए तीन बिट हो गया हमारे मेमोरी ऑपरेंड के। ये फॉर्मेट हमने इससे पहले भी देखा था, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए सिंपली हम क्या करेंगे, कन्वर्जन करेंगे। अब देखिए स्टार्ट वन ज़ीरो वन, यहाँ पे देखिए स्टार्ट और एंड ये अलग स्टेटमेंट है। ये स्टेटमेंट का मीनिंग ठीक है, मैं डायरेक्टली आपको यहाँ पे प्रोग्राम बताता हूँ। ये स्टार्ट और एंड ये हम आगे देखेंगे, imperative statement, declarative and assembler directive, ये तीन स्टेटमेंट हम देखने वाले हैं। उनमें स्टार्ट एंड क्या है, डीएस यानी डिक्लेयर स्टोरेज क्या है, डीसी यानी डिक्लेयर कांस्टेंट क्या है, ये हम देखने वाले हैं। फिलहाल यहाँ पे इतना समझ लीजिए कि प्रोग्राम स्टार्ट करने के लिए हम ये यूज़ करते हैं और एंड करने के लिए ये करते हैं। और यहाँ पे देखिए डीएस का यूज़ क्या है, डिक्लेयर स्टोरेज। डिक्लेयर स्टोरेज क्या करता है, मेमोरी स्टोर करता है, मतलब मेमोरी एलोकेट करता है आपके सिंबॉलिक नेम को। आपके सिंबॉलिक नेम को क्या करता है, मेमोरी एलोकेट करता है। वन लिखा है यानी वन वर्ड मेमोरी क्या होगी, एलोकेट होगी। और डीसी सिंगल कोट में वन लिखा है, डीसी मतलब डिक्लेयर कांस्टेंट होता है जो वैल्यू असाइन करता है, ठीक है। डीएस क्या करता है, मेमोरी एलोकेट करता है, और डीसी क्या करता है, वैल्यू असाइन करता है, ठीक है। इनका हम सेपरेट थ्योरी देखेंगे इनका, ठीक है। फिलहाल इतना समझ लीजिए। उसके बाद देखिए हम प्रोग्राम स्टार्ट करते हैं यहाँ से। यहाँ पे देखिए स्टार्ट वन ज़ीरो वन, ये क्या करेगा, आपका जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो कहाँ से स्टार्ट होगा आपके 101 इस मेमोरी एड्रेस से। मतलब हम यहाँ पे देखिए इसका कन्वर्जन हम किसमें करेंगे, यहाँ पे देखिए ये इंस्ट्रक्शन आपका कहाँ पे एग्जीक्यूट होना शुरू हो जाएगा 101 पे। आपको पता है ट्रिपल ज़ीरो से लेकर ट्रिपल नाइन तक आपके क्या होते हैं, मेमोरी एड्रेस होते हैं, उसमें से हम कौन सा ले रहे हैं 101। यहाँ पे देखिए साइन में लिख देता हूँ प्लस, ठीक है। आगे प्रोग्राम में हम साइन यूज़ नहीं करते, ठीक है, हम यहाँ पे स्टैंडर्ड देख रहे हैं एग्जाम्पल, इसमें हम क्या कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं। यहाँ पे देखिए रीड, रीड का क्या है, ऑप कोड आपको पता है, ऑप कोड क्या है रीड का जीरो नाइन, और क्या रीड कर रहे हैं, एन वैल्यू। ऑपरेंड वन क्या होता है, रीड एंड प्रिंट के लिए ऑलवेज ज़ीरो ही होता है। उसके बाद देखिए यन, यन की वैल्यू मालूम है हमें नहीं, क्योंकि यन कहाँ डिक्लेयर किया है, यहाँ पे देखिए यहाँ पे किया है, सबसे नीचे किया है, और इसका एड्रेस हमें अभी तक पता नहीं है, ठीक है। तो हम ये क्या कर देते हैं, ब्लैंक छोड़ देते हैं। जब भी हमें इसका एड्रेस मिलेगा तो वो हम का क्या करेंगे, यहाँ से रिप्लेस कर देंगे। मतलब क्या होगा ज़ीरो नाइन ज़ीरो, और जो भी एड्रेस है उस एड्रेस पे क्या होगा, आपका जो भी कीबोर्ड से इनपुट लेंगे हम वो कहाँ स्टोर होगा, उस एड्रेस पे स्टोर होगा, मतलब कहाँ पे, आपके यन वेरिएबल में, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद देखिए one zero one, one zero one के बाद आपका नेक्स्ट एड्रेस कौन सा है, 102, क्योंकि सिक्वेंशियली हम लेते हैं ऑलवेज। 101 के बाद कौन आता है, 102 आता है, ठीक है। उसमें कौन सा इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगा आपका, यहाँ पे देखिए ये इंस्ट्रक्शन क्या होगा आपका, एग्जीक्यूट होगा। क्या लिखा है उसमें, move to register. Move to register का कोड क्या है, यहाँ पे प्लस में लिख देता हूँ। उसके बाद देखिए मूव टू रजिस्टर का क्या कोड है, जीरो फोर, ठीक है। मैंने स्मैको के प्रोग्राम में आपको राइट साइड को चार्ट दिया है, जो जो हमने पहला प्रोग्राम देखा था वो चार्ट आप एक बार लिख लीजिए या मेमोराइज कर लीजिए, ठीक है। जीरो फोर होता है मूव टू रजिस्टर के लिए। बी रजिस्टर का कोड क्या होता है, टू। चार रजिस्टर होते हैं ए बी सी डी, जिनका कोड क्या होता है one two three and four, ठीक है। बी रजिस्टर का टू। और यहाँ पे देखिए वन, वन का हमें पता है क्या, नहीं, क्योंकि वन का आया है नीचे आया है, इसका जो भी एड्रेस होगा वन का वो हम कहाँ रिप्लेस करेंगे, वहाँ करेंगे, ठीक है। जब तक हम फाइंड करेंगे, मतलब जब तक नीचे नीचे आएंगे फाइंड करेंगे, फिर क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए one zero three, one zero three क्या करेंगे, यहाँ पे क्या होगा आपका move to memory. Move to memory क्या है, मूव टू मेमोरी का कोड है जीरो फाइव। क्या मूव टू मेमोरी हो रहा है, बी रजिस्टर। यहाँ पे देखिए B register comma term, term का मालूम है आपको एड्रेस नहीं, तो इसमें क्या करेंगे, ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट कौन सा एड्रेस है आपका, one zero four. One zero four पे क्या एग्जीक्यूट हो रहा है, अगेन। अभी अगेन क्या है, आपको इसका मैंने स्टेटमेंट फॉर्मेट बताया था, ठीक है, assembly language में। इससे पहले ही मैंने क्या बताया था, थोड़ी देर पहले आपको फॉर्मेट बताया था। क्या फॉर्मेट था, अगेन था, अगेन के बाद क्या था, ऑप कोड था, ऑप कोड के बाद क्या था, ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन वन था, कॉमा करके ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन टू था। और ये क्या हो सकता है, ऑप्शन हो ऑप्शनल हो सकता है, ठीक है। ऑप्शनल कैसे, यहाँ पे देखिए रीड और क्या है यहाँ पे एन है, मतलब सिर्फ क्या है, वन ही है, ऑपरेंड स्पेसिफिकेशन टू है क्या यहाँ पे कॉमा करके? नहीं है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है, ठीक है। Label, opcode, operand specification one comma operand specification two, ठीक है। आपको फॉर्मेट समझ में आ गया होगा assembly language का, हमने स्टेटमेंट फॉर्मेट देखा था उसके अनुसार, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, अब इस पे क्या होगा, अगेन का हम लेबल, अगेन क्या है हमारा लेबल है, तो ये लेबल का हम कोई कन्वर्जन नहीं करते, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसके आगे का पार्ट सिर्फ क्या करेंगे हम, कन्वर्ट करेंगे, मतलब मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन का क्या है कोड, जीरो थ्री, जीरो थ्री के बाद बी रजिस्टर टू, और यहाँ पे देखिए टर्म का आपको मालूम नहीं है अभी तक, ये ब्लैंक छोड़ दिया। उसके बाद देखिए move to memory, move to memory का क्या है, वन जीरो फाइव को क्या है, आ, क्या एग्जीक्यूट हो रहा है मेमोरी को, मूव टू रजिस्टर, सॉरी यहाँ पे क्या है वन जीरो फाइव को क्या हो रहा है, मूव टू रजिस्टर। रजिस्टर का क्या कोड है, यहाँ पे देखिए रजिस्टर का कोड है आपका जीरो फोर, और जीरो फोर के बाद सी रजिस्टर के लिए थ्री और टर्म का ब्लैंक, ठीक है। नेक्स्ट देखिए one zero six, one zero six को क्या हो रहा है, एडिशन। एडिशन का क्या कोड है, जीरो वन, सी रजिस्टर का वन आएगा, सी रजिस्टर का सॉरी थ्री आएगा, और उसके बाद देखिए ब्लैंक, ब्लैंक के बाद देखिए move to memory, move to memory का क्या है जीरो फाइव, क्या है मूव टू मेमोरी। उसके बाद सी रजिस्टर का थ्री और टर्म का आपको मालूम नहीं है, इसका क्या आएगा, ब्लैंक आएगा। उसके बाद देखिए कंपैरिजन, कंपैरिजन का क्या है आपको पता है, जीरो सिक्स कंपेयर और जीरो सेवन किस लिए है, ब्रांच ऑन कंडीशन के लिए। यहाँ पे देखिए जीरो सिक्स, उसके बाद सी रजिस्टर के लिए थ्री, और यहाँ पे एन की वैल्यू आपको पता नहीं है इसलिए क्या करेंगे हम ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद देखिए branch on condition, branch on condition का क्या कोड है, वन जीरो नाइन को क्या करेंगे हम जीरो सेवन एग्जीक्यूट करेंगे। जीरो सेवन मतलब ब्रांच ऑन कंडीशन का क्या है, ऑप कोड है। ऑप कोड के बाद क्या आता है, कंडीशन कोड आता है, क्योंकि ब्रांच ऑन कंडीशन के लिए इनपुट क्या होता है, ऑपरेंड वन क्या होता है, कंडीशन कोड होता है। ये क्या है, ऑपरेंड वन है और ये क्या है आपका ऑपरेंड टू है। तो यहाँ पे देखिए लेस देन और इक्वल्स टू आया है। पहला कंडीशन कोड वन किसका है, लेस देन का है। लेस देन और इक्वल्स टू का क्या है, टू है, इसलिए हम क्या लिखेंगे, टू लिखेंगे। और यहाँ पे अगेन का मालूम है हमें नहीं, क्योंकि वो क्या आ रहे हैं, ऊपर आ रहा है। यहाँ पे देखिए अगेन का आ रहा है, ऊपर आ रहा है, जो क्या है लेबल है। और लेबल का एड्रेस क्या होता है, उस लेबल में जो भी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रही है उसका एड्रेस ही किसका एड्रेस होता है, लेबल का एड्रेस होता है। मतलब लेबल जहाँ पे लिखा है वो एड्रेस ही क्या होता है, लेबल का एड्रेस होता है। मतलब लेबल का एड्रेस क्या होगा, वन ज़ीरो फोर। मतलब यहाँ पे क्या होगा, वन ज़ीरो फोर। मतलब अगर लेस देन और इक्वल्स टू का फ्लैग अगर सेट होगा वन को, तो ये कहाँ जंप होगा, वन ज़ीरो फोर को क्या होगा, जंप होगा। कहाँ से जंप होगा, वन ज़ीरो नाइन से कहाँ जंप होगा, वन ज़ीरो फोर को, ठीक है। हमने स्मैको प्रोग्राम देखा था, आपको पता है।
उसके बाद देखिए move to register, move to memory. Move to memory क्या करेगा, one one ten, one hundred and ten को क्या होगा, move to memory. Move to memory का क्या है, ज़ीरो फोर। उसके बाद क्या है, बी रजिस्टर के लिए टू, और उसके बाद क्या है, रिजल्ट। रिजल्ट आपको मालूम नहीं है, ब्लैंक। उसके बाद देखिए प्रिंट, प्रिंट क्या करेगा, रिजल्ट वन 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 को क्या होगा, प्रिंट होगा रिजल्ट। रिजल्ट प्रिंट करने के लिए प्रिंट का कोड क्या है आपको पता है, वन ज़ीरो से हम प्रिंट करते हैं। ऑपरेंड वन ऑलवेज क्या होता है, ज़ीरो होता है। ज़ीरो नाइन और वन ज़ीरो के लिए ऑपरेंड वन क्या होता है, ऑलवेज ज़ीरो होता है। उसके बाद देखिए रिजल्ट, रिजल्ट किस में स्टोर है आपके, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे डिक्लेयर किया है, इसका एड्रेस हमें मालूम नहीं है, तो यहाँ पे क्या करेंगे, ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद देखिए वन वन टू को क्या करेंगे, स्टॉप। स्टॉप का कोड क्या है, यहाँ पे देखिए स्टॉप का कोड आपको पता है zero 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 zero, मतलब सभी ज़ीरो होते हैं स्टॉप के कोड के लिए। उसके बाद देखिए डिक्लेयर स्टोरेज, डिक्लेयर स्टोरेज ये क्या करता है, मेमोरी असाइन करता है, इस वजह से इसमें हम कुछ भी इंस्ट्रक्शन नहीं लिखते, ठीक है। ये क्या करेंगे हम, ब्लैंक छोड़ देंगे। उसके बाद देखिए डिक्लेयर स्टोरेज का और एक स्टेटमेंट आया है वन वन फोर को, कौन सा है, रिजल्ट का, वो भी हम क्या करेंगे, ब्लैंक छोड़ दे। उस, उसके बाद देखिए वन वन फाइव को क्या आ रहा है, वन डिक्लेयर कांस्टेंट वन। अब ये क्या करेगा, आपको वन वैल्यू स्टोर करेगा। यहाँ पे देखिए zero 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 one, यहाँ पे देखिए वन वैल्यू क्या कर रहा है, यहाँ पे सिंगल कोट में दी है, वो वन वैल्यू हम कहाँ असाइन कर रहे हैं, इस वन नाम के सिंबॉलिक नेम को क्या कर रहे हैं, असाइन कर रहे हैं। इस वजह से क्या हो रहा है, यहाँ पे हम क्या दे रहे हैं, वन वैल्यू दे रहे हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए टर्म, टर्म का क्या आएगा, वन वन सिक्स क्या आएगा, ब्लैंक होगा, क्योंकि टर्म क्या है, डिक्लेयर स्टोरेज है, ठीक है। ये मेमोरी असाइन करती है इसलिए ब्लैंक, और एंड का हम एड्रेस नहीं लिखते, वो वैसे ही लिखते हैं, ठीक है। स्टार्ट का और एंड का एड्रेस नहीं लिखते, ठीक है। तो ये पूरा प्रोग्राम हो गया। अब इसके बाद देखिए, अब यहाँ में, यहाँ पे हम एड्रेस देंगे। यहाँ पे देखिए कौन सा एड्रेस है, यहाँ पे रीड यन है पहला, रीड यन। यन का क्या मतलब हुआ आपका, यन जहाँ पे डिफाइन किया है वो एड्रेस। यहाँ पे देखिए यन कहाँ पे डिफाइन किया है, वन वन थ्री को डिफाइन किया है, मतलब यहाँ पे क्या एड्रेस होगा आपका वन वन थ्री। समझ में आ रहा है, हमने स्मैको प्रोग्राम में डायरेक्टली एड्रेस दिए थे, लेकिन आप क्या कर रहे हैं, हम असेंबली का कन्वर्जन किस में कर रहे हैं, मशीन लेवल लैंग्वेज में कर रहे हैं। इसलिए हमें यन किसको रिप्लेस करना होगा, उसके एड्रेस से रिप्लेस करना होगा, क्योंकि मशीन लेवल क्या सपोर्ट करता है, एड्रेस सपोर्ट करता है, और assembly language क्या सपोर्ट करता है, सिंबॉलिक नेम। तो यहाँ पे देखिए यन जहाँ पे डिक्लेयर किया था वो एड्रेस हमने उसको दे दिया, मतलब आप कीबोर्ड से जो भी इनपुट वैल्यू लेंगे वो कहाँ स्टोर होगी, आपकी वन वन थ्री को स्टोर होगी, ठीक है, समझ में आ रहा है। उसके बाद देखिए वन, वन का एड्रेस क्या है, यहाँ पे देखिए वन कहाँ पे स्टोर है आपके वन वन फाइव को, मतलब यहाँ पे वन, वन वन फाइव आएगा, वन के यहाँ क्या रिप्लेस होगा वन वन फाइव। यहाँ पे देखिए एडिशन में भी क्या आएगा वन वन फाइव आएगा। उसके बाद देखिए ओके, उसके बाद देखिए टर्म, टर्म कहाँ पे स्टोर है आपकी वन वन सिक्स को स्टोर है, तो जहाँ पर भी टर्म आया है वहाँ का क्या लिखेंगे हम वन वन सिक्स लिखेंगे, वन वन सिक्स, एंड यहाँ पर भी वन वन सिक्स। उसके बाद देखिए यहाँ पर भी वन वन सिक्स, ठीक है। यहाँ पे क्या आया है कंपैरिजन में यन आया है, और यन कहाँ पे स्टोर था आपका वन वन थ्री पे स्टोर था तो यहाँ पे क्या आएगा, वन वन थ्री आएगा। उसके बाद देखिए अगेन का लिख दिया हमने रिजल्ट, रिजल्ट का क्या आएगा, रिजल्ट देखिए रिजल्ट कहाँ पे है आपके एन से नीचे, मतलब यहाँ पे क्या आएगा वन वन फोर आएगा। सिंपली हम क्या कर रहे हैं, आपके जो सिंबॉलिक नेम है उसमें क्या कर रहे हैं, एड्रेस पुट कर रहे हैं। और यहाँ पे प्रिंट रिजल्ट कर रहा है, रिजल्ट भी क्या आएगा यहाँ पे वन वन फोर आएगा, क्योंकि रिजल्ट कहाँ पे स्टोर है आपका, यहाँ पे देखिए ये इंस्ट्रक्शन कहाँ स्टोर है आपकी वन वन फोर को, ठीक है, समझ में आ रहा है। सिंपली हमने इसका कन्वर्जन assembly language का कन्वर्जन किसमें किया है, मशीन लेवल लैंग्वेज में, ठीक है। हम यहाँ पे start, end, declare storage, declare constant, ये हम अगले वीडियो में देखेंगे। ये किस में आते हैं, imperative statement, declarative statement and assembler directive में ये सब आते हैं, ठीक है। सिंपली आप प्रोग्राम समझ लीजिए कि कन्वर्जन कैसे होता है एक्चुअल में और कैसे वर्क करता है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। इसके आगे हम क्या करेंगे, इसका कन्वर्जन हमें वेरिएंट वन और वेरिएंट टू में भी करना है, ठीक है, वो हम आगे देखेंगे। सिंपली आप इतना समझ लीजिए, अगर समझ में नहीं आया तो फिर से वीडियो देखें, आई होप आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही था, थैंक यू.